हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर हमारे YouTube channel study well education में स्वागत है आपका। और जैसा कि आज फिर मैं लेकर आया हूँ हूँ forest guard भर्ती से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट। और इस forest guard भर्ती की जो अपडेट मैं लेकर आया हूँ, वो लेकर आया हूँ कि कितना समय अभी इस भर्ती में लगेगा। जल्दी से आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो हमारे YouTube channel study well education को SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही साथ BELL ICON को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जो भी अपडेट आपके सामने लाऊंगा तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगी, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को प्रेस करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम आज की सबसे बड़ी अपडेट। आज की जो सबसे बड़ी अपडेट है, forest guard भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में लगेगा समय। कितना समय लगेगा ये आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा, आप लास्ट तक इस वीडियो को देखिए। देख लेते हैं हम इसमें forest guard भर्ती प्रक्रिया या forest guard भर्ती परीक्षा के अंतिम परिणाम जारी होने में अभी कम से कम छः महीने का समय, यानी अभी कम से कम छः महीने का समय और लगना है। परीक्षा प्रक्रिया शुरू हुए पहले ही तीन साल का समय पूरा हो चुका है, यानी तीन साल इस forest guard भर्ती प्रक्रिया को चलते हुए हो गया है और अभी छः महीने और लगेंगे। forest guard भर्ती प्रक्रिया 2017 में शुरू हुई थी। कई बाधाओं को पार करते हुए इस साल फरवरी के महीने में, यानी 2020 फरवरी, 16 फरवरी 2020 को फरवरी के महीने में लिखित परीक्षा आयोजित हुई, जो नकल के चलते विवादों से घिर गई। यानी नकल के कारण ये प्रक्रिया भर्ती परीक्षा विवादों में चल रही है। अब अधीनस्थ चयन आयोग ने जांच रिपोर्ट के आधार पर परिणाम जारी करने का निर्णय तो ले लिया है। यानी इससे पहली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि भर्ती रद्द नहीं होगी और इसका रिजल्ट जारी होगा और जल्द ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन अब भी आयोग के पास एसआईटी की फाइनल रिपोर्ट नहीं आई है, यानी एसआईटी की फाइनल रिपोर्ट नहीं आई है। एसआईटी के द्वारा जो रिपोर्ट दी है उसमें इकतीस अभ्यर्थी पकड़े गए हैं और अभी 26 अभ्यर्थी उसमें नहीं है, उनका नाम, उनको उनकी जांच चल रही है। जैसे ही वो 26 अभ्यर्थी मिल जाते हैं तो एसआईटी की रिपोर्ट आयोग के पास फाइनल पहुंच जाएगी। फाइनल रिपोर्ट के आधार पर आयोग लिखित परीक्षा का परिणाम जारी करेगा। इसके बाद शारीरिक परीक्षा आयोजित होनी है, यानी forest guard भर्ती में अभी शारीरिक परीक्षा भी होनी है। लेकिन यदि इस बीच कोरोना का प्रकोप जारी रहा तो शारीरिक परीक्षा होना मुश्किल होगी। यानी यदि कोरोना का प्रकोप अधिक रहा तो शारीरिक परीक्षा होना बहुत मुश्किल है। इसके बाद ही अंतिम परिणाम जारी हो पाएगा। जब शारीरिक परीक्षा हो जाएगी तो फ्रेंड्स उसके बाद अंतिम परिणाम जारी होगा। इस काम में कम से कम छः महीने का समय लगना तय है। बिल्कुल सही बात है कि इसमें आयोग के द्वारा 1218 पद है और इनको दो गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे, यानी जो पच्चीस सौ अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे। आयोग ने एक बार तो बोला है कि तीन हज़ार अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे, लेकिन तीन हज़ार अभ्यर्थियों का यदि आप फिजिकल कराते हो तो कम से कम एक महीना लगता है। छः महीने का समय लगना तय है। इस बीच आयोग ने नकल मामले में दोषी इकतीस परीक्षार्थियों को प्रतिबंधित करने की प्रक्रिया भी प्रारंभ कर दी है। यानी जो इकतीस अभ्यर्थियों के नाम आयोग के पास एसआईटी रिपोर्ट में है, उनके खिलाफ प्रतिबंध की प्रक्रिया भी तेज कर दी है। उनको कितना प्रतिबंध दिया जाएगा, तीन वर्ष का प्रतिबंध दिया जाएगा या उनको आजीवन प्रतिबंध दिया जाएगा, और प्रतिबंध आयोग की परीक्षाओं के लिए होता है फ्रेंड्स। तो ये फ्रेंड्स forest guard भर्ती के संबंध में बड़ी अपडेट थी और इसी के साथ साथ मैं forest guard भर्ती या अन्य उत्तराखंड जॉब्स की सभी अपडेट आपको अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताता रहूँगा। और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो SUBSCRIBE कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Okay friend, thank you for watching video.